विनोत खन्ना का निधन हर किसी के लिए एक बड़ा जटका था। उनकी अचानक हुई मौत उनके परिवार और फैंस को बुरी तरह से तोड़ कर रख दिया था। उनकी मौत से पहले ये बात कम लोग ही जानते हैं कि वो कैंसर से जूज रहे थे। बॉलिवुड के दिगज अभिनेता विनोत खन्ना उन सितारों में से एक हैं जिनोंने अपने दम पर अपनी पहचान बनाई हैं। उनका सफर काफी शांदार रहा है। विनोत ने गुर्दास पूर से संसत के रूप में कारे किया। उनका जनम पंजाबी हिंदू परिवार में कमला और किशन चंद खन्ना के घर पेशावर में हुआ था। उनके जनम के कुछ समय बाद भारत का विभाजन हो गया और उनका परिवार पेशावर छोड़कर मुंबई आ गया। विनोत खन्ना ने सेंट मेरी स्कूल मुंबई में दूसरी कक्षा तक पढ़ाई की और फिर दिल्ली में रहनी लगे। 1957 में उनका परिवार दिल्ली चला गया जहां उन्होंने दिल्ली पब्लिक स्कूल मतुरा रोड़ में पढ़ाई की। हालंकि 1960 में उनका परिवार वापिस मुंबई आ गया। लेकिन विनोत को नासिक के पास बोड़िंग स्कूल भेश दिया गया। बोड़िंग स्कूल में उन्होंने महा काव्य सोलवा साल और मुगले आजम फिलम देखी और उनको मोशन पिच्चर्स के साथ लगाव हो गया। अतादे की विनोत ने सीडेन हेम कॉलिज मुंबई से वानिज्य की उपादी प्राप्त की उन्हें किरिकेट पसंद था। विनोत खना ने साल 1988 में मनका मीत से हिंदी सिनेमा में डेब्यू किया था और खलनाय के रूप में नजर आए। इस फिलम के बाद वह आन मिलो सजना, पूरव और पक्षिम, मेरा गाओ मेरा देश, सच्चा जूटा और मस्ताना जैसी कई फिल्मों में नेगरिटिव रॉल में दिखाए दिये। इसके बाल साल 1971 में हम तुम और वो में मिनोत खन्ना वतोर मुख्य अभिनेतर नजर आए। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में अभिने का जादू चलाया और कई सूपर इट फिल्में दी। विनोत खन्ना ने साल 1982 में अपनी फिल्म करियर के चरम पर इंडरस्ट्री को छोड़कर अध्यात्म की रहा को चुना था। उन्होंने अपने अध्यात्मिक गुरू ओशो रजनीश का अनुसरन करने के लिए अस्थाई रूप से फिल्म उद्योग छोड़ दिया। करीब पांस सालों तक उन्होंने खुद को फिल्मों से दूर रखा। इसके बाद साल 1987 में उन्होंने वापसी की। वापसी के बाद उन्होंने जुर्म और चांदनी में रोमांटिक भूमिकाय निभाई। लेकिन उन्होंने जादतर एक्शन फिल्मों में ही भूमिकाय ओफर की गई। विनोत खन्ना ने अपने करियर के पीक पर गीता अंजली से शादी की थी। दोनों की पहली मुलाका थेटर के दुरान हुई थी। दोनों के दो बच्चे अक्शे खन्ना और राउल खन्ना हुए। वही साल 1990 में गीता अंजली से उनका तलाक हो गया। इसके बाद उन्होंने कविता से दूसरी शादी की। कविता से उनकी एक बेटी और बेटा हुआ। 1999 में विनोत खन्ना को फिल्मों में उनके तीश वर्ष से भी जादा समय के योगदान के लिए फिलम फियर के लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित भी किया गया। इसके बाद 2018 में उन्हें मर्णो प्रांत भारती सिनेमा के सरवच पुरिसकार दादा साहिफ फाल के पुरिसकार से सम्मानित भी किया गया। पूरी दुनिया में अपनी एक्टिंग का डंका पजाने वाले विनोत खन्ना का निधन ब्लड कैंसर की वज़े से हुआ था। उन्होंने काफी समय तक अपनी बिमारी को परिवार से छुपा कर रखा। उन्हें 6 साल पहले ही ब्लड कैंसर होने का पता चल गया था। उन्हों 6 अक्टूबर 1946 को पेशावर में हुआ। आजम जैसी फिल्में देखी। इन फिल्मों का उन पर कहरा असर पड़ा। विनोत खन्ना के पिता नहीं चाते थे कि उनका बेटा फिल्मों में जाए। विनोत की जिद के आगे वे जुके और उन्हें ने दो साल का समय विनोत को दिया। विनोध ने इन दो सालों में मेहनत कर फिलम इंडस्ट्री में जगा बना ली। राजिश खन्ना को विनोध बेहत पसंद करते थे। हैंसम विनोध को सुनील दत ने मन का मीत 1968 में विलन के रूप में लौंच किया। यह फिलम दत ने अपने भाई को बतौर हीरो लौंच करने के लिए बनाई थी। वह तो पीछे रह गए लेकिन विनोध की चल निकली। हीरो की रूप में स्थापित होने के पहले विनोध ने आन मिलो सजना, पूरम और पश्चिम, सच्चा जूटा जैसी फिल्मों में सहायक और खलनाया के रूप में कान किया। गुलजार द्वारा निर्देशित मेरे अपने 1971 से विनोध खना को चर्चा मिली और बतौर नायक में वे नजर आने लगे। मल्टी स्टार फिल्मों से विनोध को कभी परेज नहीं रहा। वे उस दोर की स्टार्स अमिता पच्चन, राजेश खना, सुनील दत, आदी की साथ फिल्मे करते रहे। अमिता पच्चन और विनोध खना की जोड़ी को दर्शकों ने काफी पसंद किया। हेरा फेरी, खून पसीना, अमर अकबर एंथनी, मुकदर का सिकंदर, ब्लॉक बास्टर साबित हुई। सफलता की शिकर पर रहते हुए, 1982 में विनोध खना ने अचानक ऐसा फैसरा लिया कि फिल्म इंडस्ट्री में हड़कम मच गया। विनोध अपने अध्यात्मिक गुरू रजनीश ओशो की शरण में चले गए और क्लैमर की दुनिया को उन्होंने बाए-बाए कह दिया। ओशो के आश्रम में इस सुपरिस्टार ने बरतन धोने और माली का काम किया। विनोध के अचानक इस तरह से चले जाने के कारण उनकी पतनी कीतांजली नराज हुई और दोनों के बीच तलाक हो गया। विनोध और गीतांजली की दो बेटे अक्षे और राहूल खन्ना है। 1990 में विनोध ने कवीता से शादी की। कवीता और विनोध का एक बेटा साक्षी और बेटी शर्दा है। फिल्मों के प्रती प्यार विनोध को फिर फिल्मों में खीच लाया। और 1987 में उन्होंने इंसाफ फिल्म से भाप्सी की। चार-पांच साल तक नायर बनने के बाद विनोध धीरे-धीरे चरितर भूमिकाओं की और मुड़ गये। विनोध खन्ना सल्मान खान के साथ बहुत सी फिल्मों में नजर आ चुके हैं। सल्मान उन्हें अपने लिए लखी मानते हैं। विनोध खन्ना मुखे भूमिका के दोर में बहुत फिट थे। विनोध खन्ना के बारे में फिल्मी दुनिया के लोग और उनके प्रशन सक तक क्रीबन में सारी बाते जानते हैं जो सारुजनिक रूप से यहां वहां फिल्में पत्रिकाय और उनके इंटर्व्यू के जरिये उपलब्द है। लेकिन उनके नीजी जीवन की तमाम ऐसी बाते हैं जिने बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। जैसे कि निर्देशक प्रकाश महरा अपनी फिल्म हाथ की सफाई शूटिंग के दौरान जब हेममाली को जान पूछ कर परिशान किया करते थे तो हेममाली को उस वक्त विनोत खन्ना नहीं सबसे ज़्यादा नयतिक समर्थन दिया। या कि जब विनोत खन्ना नहीं राजनीती की तरफ कदम बढ़ाय और हेममाली ने उनकी एक सभा में भाषन देने का अनुर्वत किया तो हेममाली ने उनकी बात मान ली। और ये सियासी भाषन ही हेममाली का राजनीती की तरफ उठाया पहला कदम बना। विनोत खना ने भारती जंता पार्टी की सद्यसिता ली और लोकसवा का चुनाप पंजाब की गुर्दासपूर सीट से लड़ा वे एकलोती फिलम का लाकार है जो लोकसवा के लिए चार बर चुने गए अटल भिहारी बाचपई की सरकार में वे प्रेटन मंत्राले और विद जैसे रैली की तारिक नस्दीक आती गई उनका तनाप बढ़ने लगा हेमा माली रैली के कुछ दिन पहले अपने घर में कुछ बैचेयन सी बैटी हुई थी उनकी मा जया चक्रवर्ती की नजर उन पर पड़ी उन्होंने बेटी से परिशान होने का कारण पूछा तो बदल में राजनीतिक यात्रा में बदल गई शुरू करने की बात मान गई लेकिन अब भी सवाल ये था कि हेमा माली वहां बोलेगी क्या बहुत ही कम लोग जानते हैं कि उस तिन हेमा माली ने विनोत खन्ना की रैली में जो भाशन दिया वह उन्हें उनकी मा जया चक्रवर्ती न और फिर वह वक्त आया जब विनोत खन्ना ने मंच से हेमा माली का परिच्च रैली में मौझूद लोगों से कराया हेमा माली जैसे ही माईक के सामने आई पूरा मैदान हेमा माली जिंदाबाद बसंती जिंदाबाद के नारों से गोंज उठा हेमा माली ने सबका तालियों की जोड़दार गड़गड़ाट से पूरा मोहौल कुंचा दिया रैली में मौजूद लोग बताते हैं कि काफी देर तक ये तालिया बश्टी रही लेकिन तालियों की इन गड़गड़ाट में विनोत खन्ना की उस चुनाब में रहा असान कर दी भारती जनता पार्टी की नेताओं ने पहली बार खुली सवमें हे ममाली को मिले इस इसनेहे की दिवानगी देखी अमरिता सिंग का नाम ना सिर्फ अपनी बहतरीन फिल्मों बलकि परसनल लाइफ के लिए भी जाना जाता है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सैफली खान से शादी करने से पहले अमरिता सिंग दो सेलिब्रिटी के साथ सीरियस रिलेशन्शिप में रह चुकी है यहां तक की बात शादी तक पहुँच चुकी थी लेकिन एन मौके पर सब कुछ बदल गया खबरों के अनुसार अमरिता सिंग का नाम एक समय इंडियन किर्केटर रवी शास्त्री के साथ जोड़ चुका है रवी और अमरिता काफी सीरियस रिलेशन्श में थे और शादी भी करना चाते थे हलांकि किर्केटर नहीं चाते थी कि शादी के बाद अमरिता सिंग फिल्मों में काम करे और यह बात अमरिता को मंजूर नहीं थी नतीजा इनकी शादी होती और उससे पहले ही ब्रेक अप हो गया मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इसके बाद अमरिता सिंग की लाइफ में एंट्री हुई एक्टर विनोत खना की कहते हैं दोनों के बीच फिलम बटवारा की शूटिंग के दोरान नस्दीकिया बड़ी थी जल्द ही अमृत खैनल की बीच की नज़ी क्योंकि किससे आम हो गए असल में विनोत खैनल शादी चुदा थे और उम्र में अमृत सिंग से बड़े थे यही नहीं खबरों की माने तो अमृत सिंग की मा भी नहीं चाहती थी कि उनकी बेटी यह शादी करे कहा तो यह भी जाता है कि अमरिता की मा ने अपने political connection का इस्तमाल करते हुए बेटी से दूर रहने के लिए भी कहा था साल 1991 में अमरिता सिंग ने अपने उम्र से 12 साल छोटे सैफली खान से शादी करी थी इस शादी से अमरिता सिंग और सैफ के घर दो बच्चे सारा और इब्रहान का जनम हुआ था बॉलिवूड एक्टर विनोथ खन्ना के साथ romantic scene करने से अदाकाराय ड़ती थी इसके पीछे वज़ती intimate scene के वक्त उनका बेकाबू हो जाना डिमपल कबाडिया से लेकर मादुरी दिशित तक के साथ वे बेकाबू हो गए थे महेश वट के नेदेशन में बनी फिलम मार्ग में विनोथ खन्ना और डिमपल के बीच एक kissing scene था जिसमें विनोथ खन्ना डिरेक्टर के कट होने के बाद भी लगातार डिमपल कबाडिया को किस करते रहे थे फिलम मार्ग की shooting 1988 में हुई थी और विनोथ खन्ना के साथ डिमपल कबाडिया एवं हेममाने लीड रॉल में थे विनोथ खन्ना उस समय सुपरस्टार थे और हर डिरेक्टर उनके साथ काम करना चाता था यह scene रात के वक्त shoot हो रहा था सेट की light भी काफी dim थी महेश वट ने action बोला और विनोथ डिमपल को किस और हग करने लगे कुछ तेर बाद महेश वट ने कट बोला लेकिन विनोथ खन्ना डिमपल को लगातार किस करते रहे डिमपल काफी डर गी और उन्होंने जैसे तैसे खुद को विनोथ से छुडाया वे भाग कर मेकप रूप में चली गी इसके बाद डिमपल काफी नराज हुई तब महेश वट ने उनसे माफी मांगी और सफाई दी की विनोथ नशे में थे ये फिलम चार साल बाद प्रेम धरम के नाम से रिलीज हुई आपको बता दे कि इस फिलम के बाद भी डिमपल ने विनोथ खन्ना के साथ कई फिल्मों में काम किया था डिमपल के साथ हुई घटना के बाद भी विनोथ खन्ना ने सबक नहीं लिया और ऐसी ही हरकत फिर कर बैठे फिलम दयावान के दौरान मादरी दिश्यत के साथ इंटिमेट सीन देते हुए इतने बेकाबू हो के थे मादरी के होट ही काट लिये थे फिलम रिलीच के बाद इस सीन के लिए मादरी की खुब अलोचना होई थी माधि दिश्यत उमर में विनोथ खन्ना से 20 साल छोटी थी बाद में विनोथ खन्ना ने इसके लिए माफी भी मांगी थी बॉलिवुड के दिगच अभिनेता विनोत खन्ना आज भली ही हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनकी यादे आज भी उनके चाहने वालों के दिलों में बसी हुई है उन्हों है अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिलमे दी और अपनी दमदार अभिने से दुनिया भर के लोग दिलों में अपनी जगा बनाई थी आज हम विनोत खन्ना से जूड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिसे आप जानकर हैरान रह जाएंगे विनोत खन्ना अपनी जमाने के मशूर अभिनेता हुआ करते थे उस जमाने में सबसे ज़्यादा फीस पाए जाने वाले एक्टर हुआ करते थे 70 साल की उमर में उनका निदन हो गया था लेकिन आज भी उनके चाने वाले उन्हें याद करते रहते हैं आपको ये जानकर हैरानी होगी कि 70 की दर्शक में विनोत खन्ना अकेले एक ऐसे अभिनेता थे जो अमिता बच्चन को सीधे तोर पर टकर दिया करते थे बॉलिवुड में वह एक सफल एक्टर थे लेकिन ऐसा क्या हुआ उन्हें अपने बनाई करियर को छोड़ना पड़ा और फिल्मों से दूर होना पड़ गया था दरसल अपने एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया था कि उन्होंने 1978 में ही फिल्मों से सन्यास की गोशना कर दी थी उनके इस फैसले ने सब भी को हैरान कर दिया था उन्होंने बताया था कि उन्होंने 1978 के बाद कोई भी फिल्म साइन नहीं की थी लेकिन उससे पहले उन्होंने जितनी भी फिल्में साइन की थी वे उन सब की शुटिंग पूरी करने के बाद ही बॉलिवुड को अलविदा कहा था दरसल विनोत खन्ना ने अपने गुरू ओशो रजनीश के साथ अमेरिका के ओर्गन में नए आश्रम में रहने के लिए फिल्म इंडरस्ट्री से ब्रेक ले लिया था इससे पहले उन्होंने 1970 के दशक में मद्धे में अपने अध्यात्मिक गुरू ओशो से मुलाकाद की थी और ध्यान के लिए वीकेंड में पूरे में ओशो आश्रम का दोरा करना शुरू कर दिया था विनोत खन्ना जिनोंने सुवामी विनोत भारती के नाम से ओशो के नव सन्यास की दिक्षा ली थी आश्रम में माली की रूप में काम किया था 1986 के आसबास अमेरिका में ओशो आश्रम का अमेरिके सरकार के साथ मन मुटाव हो गया और वह बंध हो गया जिसके बाद खन्ना मुंबई वापिस आ गए और फिलम उद्योग में फिर से शामिल हो गए थे अपने एक इंटर्वियू में खुद विनोत खन्ना ने यह काता कि सेवन्टीज में आमिताप को टक्कर देने वाले वे एकलोते एक्टर थे साथ में दोनों ने कई फिलमे करी हैं और दोनों के प्रफॉर्मेंस को बराबर ही समझा गया है और फिलम की सफलता का श्रे भी उन दोनों को बराबर दिया जाता था अमिताप और विनोत खन्ना की फिलम मुकदर का सिकंदर आज भी लोगों के बीच में काफी मशूर है झाल झाल